हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं muse of inspiration reverse and healing. और देखिए, म्यूज़ ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, कहीं बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली अपने मकसद, अपने गोल को परस्यू करने की बात करता है। और इस वीक आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं दिख रहा है। या तो आप ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, ओवर करेजियसली, ओवर बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर आप ऐसा करना चाह रहे हैं और आप नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन म्यूज़ ऑफ इंस्पिरेशन के नीचे हीलिंग का कार्ड कहता है कि पुरानी कुछ चीज़ें हो सकता है आपको हर्ट करी, आपको परेशान करी, वही कहीं you know इस वीक सरफेस कर रही हैं, कहीं बाहर निकल रही हैं, या फिर उनके बारे में आप बहुत सोच रहे हैं। और देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इन्हीं एनर्जीज़ को आप हील करना चाह रहे हैं, इसीलिए सरफेस लेवल की एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं है। कुछ के लिए यहाँ पे कार्ड हो सकता है आपको गाइडेंस दे रहा हो कि जब तक पुरानी बातों को, पुरानी चीज़ों को आप हील नहीं करेंगे, तब तक आप बैलेंस तरीके से अपने गोल, अपने मकसद को भी नहीं परस्यू कर पाएंगे। और यहाँ पे देखिए जेमिनीज, एक चीज़ को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि फिज़िकली तो कोई हमें हर्ट कर सकता है, लेकिन मेंटली, इमोशनली हमें कोई नहीं हर्ट कर सकता है। मेंटली, इमोशनली हम ही खुद को हर्ट करते हैं, क्योंकि देखिए सामने वाला हमें एक बारी गलत कहता है या फिर मैक्स टू मैक्स दो बारी गलत कह देगा, लेकिन उसी बात को जब हम बार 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 अपने मन में रिपीट करते हैं, बार बार अगेन खुद को कहते हैं उन्होंने ऐसे कहा, वो अपने आप को समझते क्या हैं, उनको ऐसे तो नहीं बोलना चाहिए था, उनको सबके सामने तो नहीं बोलना चाहिए था। और देखिए जितनी बारी अगेन हम रिपीट करते हैं उतनी ही बारी हम खुद को हर्ट करते हैं। तो देखिए ये मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, जाहिर सी बात है ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी, लेकिन नटशेल में बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं एनर्जी से आप अपने आप को बाहर निकालें, आप अपनी हीलिंग करें, तभी आप प्रॉपरली सरफेस लेवल पे भी या एक्सटर्नली भी चीज़ों को डील कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of inspiration and beyond illusion. और देखिए थ्री ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं लॉन्ग टर्म थिंकिंग की बात करता है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग की बात करता है और आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो इसी से रिलेटेड कुछ मसले, कुछ इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आप अगेन फ्यूचर के बारे में प्लानिंग करना चाह रहे हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं, आप करंट सिचुएशन में ही उलझे हुए हैं या फिर करंट सिचुएशन में कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं जो आपको प्रॉपरली फ्यूचर से रिलेटेड प्लानिंग नहीं करने दे पा रहे हैं। और देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक अकेलापन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट आप कर रहे हैं और ये वेटिंग भी कहीं आपके लिए इतनी आसान नहीं रह रही है। और नीचे देखिए बियॉन्ड इल्यूजन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप शायद रियलिटी से वाकिफ़ नहीं हैं। देखिए लिटरली देखें तो बियॉन्ड इल्यूजन का कार्ड इल्यूजन से बियॉन्ड जाने की बात करता है, यानी कि जो भी हमारे माइंड के भ्रम हैं, जो भी हमारे माइंड के थॉट्स हैं, क्रिएशन हैं, उनको पार करने की बात करता है। और देखिए नटशल में ये कार्ड यही कहता है कि अगेन आप रियलिटी से वाकिफ़ नहीं हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस चीज़ का एहसास आपको है और उसी से ही बियॉन्ड जाने की आपकी कोशिश है। कुछ के लिए यहाँ पे गाइडेंस हो सकती है कि आप थोड़ा सा रियलिटी से टच बेस ज़रूर करें, आप रियलिटी से अपने आप को वाकिफ़ ज़रूर करें आगे बढ़ने से पहले, इनिशिएटिव एक्शन लेने से पहले। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए गो द डिस्टेंस का कार्ड है। और देखिए इस कार्ड का बहुत ही क्लियर मैसेज है कि आपने बड़ी पिक्चर देखनी है और आपने लॉन्ग टर्म के बारे में ज़्यादा सोचना है। करंट में जो भी हो रहा है उस पर आप इतनी अटेंशन ना दें। और देखिए इस कार्ड की एनर्जीज़ बहुत ज़्यादा आपके पर्सनल फ्रंट में थ्री ऑफ इंस्पिरेशन के कार्ड की एनर्जीज़ के साथ मैच कर रही हैं, क्योंकि ये कार्ड बहुत ही क्लियरली या फिर लिटरली लॉन्ग टर्म के बारे में सोचने की बात करता है और ये कार्ड रिवर्स है तो ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं। और गाइडेंस का कार्ड कहता है कि ऐसा ही करने की ज़रूरत है, आप अपने आप को करंट सिचुएशन, करंट चीज़ों में ना उलझाएं, आप इनसे थोड़ा सा ऊपर उठें और कोई भी मसले हैं अगेन आप उनको ओवरकम करके फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचें। और जो भी डिसीजन आपने लेना है अगेन आप लॉन्ग टर्म को अपने माइंड में रखते हुए ही लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेवेंथ हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।